नमस्कार, स्वागत है आपका Darsh News के इस खास बुलेटिन में। आइए अब तक की प्रमुख खबरों को जानते हैं। अगुवानी सुल्तानगंज पुल हादसे पर आज patna हाईकोर्ट में सुनवाई हुई। मुख्य न्यायाधीश के विनोद चंद्रन एवं न्यायाधीश पार्थ सारथी की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने मामले पर सुनवाई की। कोर्ट ने bihar सरकार से जवाब मांगा है। कोर्ट ने सरकार को हलफनामा दाखिल करने को कहा है। इस मामले पर अगली सुनवाई 12 अगस्त को होगी। bihar विधानसभा का मानसून सत्र 10 जुलाई से शुरू होने की संभावना है। इस दौरान विधानसभा और विधान परिषद दोनों सदनों की कार्रवाई चलेगी। इस बार का मानसून सत्र पाँच दिन का होने वाला है। पहले दिन इस साल का पहला अनुरूपक बजट पेश होगा। आखिरी दिन इस पर चर्चा के बाद राज्य सरकार द्वारा जवाब दिया जाएगा। 14 जुलाई को मानसून सत्र खत्म हो सकता है। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा का bihar दौरा टल गया है। मधुबनी जिले के झंझारपुर में 24 जून को उनकी रैली होनी थी, जो स्थगित हो गई है। हालांकि 29 जून को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का लखीसराय में प्रस्तावित कार्यक्रम यथावत रहेगा। इसकी जानकारी bihar बीजेपी अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने दी। जेपी नड्डा का दौरा क्यों टला, इसकी वजह अभी तक सामने नहीं आई है। आज अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जा रहा है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के मौके पर राज्य भर में जगह-जगह कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। सुबह सवेरे बड़ी संख्या में लोगों ने योग कर खुद को स्वस्थ रखने का संकल्प लिया। bihar में 22 और 23 जून को श्रम भागीदारी समूह की दो दिवसीय जी ट्वेंटी बैठक होगी। इसमें दुनिया भर से करीब 150 प्रतिनिधि हिस्सा लेंगे। बैठक में शामिल होने वाले प्रतिनिधि आज patna पहुंचे। राज्य पुलिस मुख्यालय के निर्देश पर सख्त सुरक्षा की व्यवस्था की गई है। आज मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की होने वाली बैठक स्थगित कर दी गई। सूचना एवं जनसंपर्क विभाग ने इसकी जानकारी दी। सरकार की ओर से अपरिहार्य कारणों के चलते बैठक नहीं करने का फैसला लिया गया। हालांकि बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की तबीयत खराब है, इसलिए ये बैठक स्थगित की गई। कल स्वस्थ कारणों की वजह से नीतीश तमिलनाडु भी नहीं गए थे। अब खबर खेल जगत से। इंग्लैंड में एशेज़ सीरीज खेली जा रही है। पांच टेस्ट मैचों की सीरीज में ऑस्ट्रेलिया ने रोमांचक अंदाज में पहला टेस्ट अपने नाम कर लिया। एजबेस्टन में खेले गए पहले टेस्ट मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को दो विकेट से हराकर सीरीज में एक शून्य की बढ़त बना ली है। एजबेस्टन टेस्ट में ऑस्ट्रेलिया की जीत के लिए दो सौ इक्यासी रनों का लक्ष्य मिला था। उस्मान ख्वाजा और कप्तान पैट कमिंस की जिज्ञासु पारियों के दम पर टीम ने इंग्लैंड को दो विकेट से हरा दिया। उनकी बेहतरीन बल्लेबाजी के लिए प्लेयर ऑफ द मैच के रूप में भी उस्मान ख्वाजा को उनकी बेहतरीन बल्लेबाजी के लिए प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया है। एशेज़ का दूसरा टेस्ट मैच 28 जून से लॉर्ड्स में खेला जाएगा।
bihar और झारखंड में मानसून का असर दिखने लगा है। bihar में दक्षिणी पश्चिमी मानसून का असर दिखना शुरू हो गया है। मौसम विभाग ने आज bihar में वज्रपात और मेघ गर्जन की चेतावनी जारी की है। इस दौरान कई जिलों में बारिश की संभावना है। वहीं सीमांचल के तीन जिलों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। वहीं झारखंड में भी बारिश की संभावना मौसम विभाग की तरफ से जताई गई है। अभी के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। bihar jharkhand की ताज़ा तरीन खबरों को देखते रहने के लिए आप बने रहें Darsh News के साथ। अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही खबरें आप तक तेज़ी से पहुंचे इसके लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं। और अब हम Facebook, Instagram और Twitter पर भी उपलब्ध हैं, तो आप हमारे पेज को वहां फॉलो करें और आपको हमारी खबरें कैसी लगती हैं आप हमें कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।